Pan card pan card बनवाने के लिए कौन कौन से Documents की आपको ज़रूरत पड़ेगी, आईडी प्रूफ में कौन से चाहिए, एड्रेस प्रूफ में कौन से चाहिए, pan card बनवाना क्यों ज़रूरी है, कितनी एज वाले बनवा सकते हैं, क्या आधार कार्ड ज़रूरी है या बिना आधार कार्ड के भी PAN CARD बन सकता है। आज की इस वीडियो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। ये वीडियो स्पेसिफिकली है पर्सनल PAN CARD के लिए, जो व्यक्तिगत PAN CARD होता है इंडिविजुअल का। अगर आप किसी कंपनी या ट्रस्ट का PAN CARD बनवा रहे हैं तो उसके लिए भी चैनल पर सेपरेट वीडियो अपलोडेड है, आप वो जाकर देख सकते हैं। शुरू करते हैं आज की वीडियो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल एजुकेशन sarkari documents पर, जहां पर हम आपके लिए स्कूल कॉलेज एडमिशन से लेकर जॉब तक की अपडेट्स लेकर आते हैं, साथ ही सरकारी डॉक्यूमेंट, सरकारी स्कीम्स और सरकारी बेनिफिट्स के बारे में भी। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं PAN CARD की। PAN CARD क्या है, क्यों जरूरी है और क्या क्या Documents चाहिए। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो हर कोई भी बड़ा आप फाइनेंशियल लेन देन करते हैं, वित्तीय लेन देन करते हैं, तो उसमें सरकार ने PAN CARD को अनिवार्य किया हुआ है, जिसका मुख्य मकसद क्या है कि सरकार हर एक लेन देन पर अपनी नजर बनाए रख सके और टैक्स यानी कि कर की जो चोरी है उसको रोका जा सके। PAN CARD एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली होती है जिसमें 10 डिजिट के पैन नंबर, जिसको कि परमानेंट अकाउंट नंबर कहा जाता है, इसकी मदद से किसी भी नागरिक, किसी भी कंपनी की टैक्स से जुड़ी सभी जानकारियों का रिकॉर्ड रखा जाता है। 10 अंकों का ये नंबर जानकारी को सुरक्षित रखने के लिए प्रमुख रूप से काम में आता है और पूरे देश में एक तरीके से साझा किया जाता है। PAN CARD बनवाने के लिए पात्रता क्या है, एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। सबसे पहले आप किसी भी उम्र के व्यक्ति हों, चाहे आप अभी आपके बच्चे का जन्म हुआ है उसका भी आप PAN CARD बनवा सकते हैं, या आप किसी भी उम्र के हों, या आप 60 साल के हो, आपने अभी तक PAN CARD नहीं बनवाया तो भी आप बनवा सकते हैं। व्यक्तियों का समूह यानी कि ग्रुप ऑफ पीपल हो, आपने कोई पार्टनरशिप फर्म शुरू की है, या आपकी कोई ट्रस्ट है, एलएलपी है, कोई भी फर्म है, कोई भी कंपनी है, तो आप PAN CARD बनवाने के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए एज की कोई भी न्यूनतम या अधिकतम सीमा तय नहीं है। आवेदन के लिए बस आपको जरूरी जो शुल्क होता है, चार्ज होता है, वो देना होता है। आपके 2 पासपोर्ट साइज के फोटो, उसके साथ अपना आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ आप लगाएंगे तो आपका PAN CARD बन जाएगा। अब यहाँ पे काफी सारे लोग ये भी बोल सकते हैं कि चार्ज तो नहीं बल्कि फ्री भी बनता है PAN CARD, बिल्कुल फ्री बनता है, PAN CARD फ्री भी बनता है, तो वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे। साथ ही शुल्क कब देना होता है वो भी देखने वाले हैं। तो PAN CARD के लिए पहले देख लेते हैं जरूरी दस्तावेज। तो PAN CARD के लिए जरूरी दस्तावेज, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि आपको आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ, ये मेनली दो दस्तावेज हैं जो आपको जरूरी देने होते हैं। आईडी प्रूफ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट काम आते हैं, एड्रेस प्रूफ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट काम आते हैं, वो भी देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं ऑनलाइन PAN CARD की, क्योंकि आजकल हम कोई भी काम हो ऑनलाइन करने की कोशिश करते हैं और वही हम सबसे पहले प्रेफर करते हैं।
तो अगर आप भी अपना pan card online apply कर रहे हैं, तो अगर आप आधार नंबर की मदद से ऑनलाइन पैन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। वो है आपका आधार नंबर और आधार में आपका मोबाइल जो है नंबर वो रजिस्टर होना चाहिए, वो मोबाइल नंबर आपको चाहिए और आपका pan card बनकर तैयार हो जाएगा। तो ऑनलाइन आवेदन में आपको आधार कार्ड में जो दर्ज डिटेल्स हैं उनको ही पर्सनल डिटेल्स के रूप में स्वीकार कर लिया जाता है। जो भी आपके आधार में होती हैं, आधार में जो आपका नाम है, एड्रेस है, फोटो है, सब वहीं से उठाया जाता है। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाता है, उसको वेरीफाई किया जाता है और ये प्रक्रिया कुछ ही मिनटों में पूरी हो जाती है और आपको इंस्टेंटली आपके pan card की पीडीएफ कॉपी भी ऑनलाइन मिल जाती है, जिसको कि हम ई पैन, ई पैन भी बोलते हैं। इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और हर जगह ये मान्य होता है। अब बात करते हैं, आ, लेकिन ये जो सुविधा आप लेते हैं ये सुविधा आपको तभी मिलेगी जब आपने 18 साल पूरे कर लिए हों, उसके बाद ही आप ये pan card पहली बार जब pan card बनवाते हैं तो आपको ये सुविधा मिलती है। अगर आपकी एज 18 साल से कम है या आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन नहीं है तो आपको ऑफलाइन प्रोसेस से जाना होता है या ऑनलाइन में भी दूसरा प्रोसेस होता है जहां पर आप आधार से नहीं बाकी दूसरे तरीके से बनाते हैं। सबसे पहले मैं आपको फॉर्म दिखा देती हूँ। कुछ इस तरीके का फॉर्म दिखता है ऑनलाइन। जब आप फॉर्म के लिए अप्लाई करते हैं तो इस तरीके के फॉर्म को आपको फिल करना होता है pan card apply करने के लिए। यही आपका ऑफलाइन में भी आपका फॉर्म होता है। अब बात करते हैं ऑफलाइन की। मान लेते हैं कि आप 18 साल से कम हैं, आपको pan card बनवाने की ज़रूरत है अभी, तो इसलिए आप बनवा रहे हैं, या फिर कोई भी, आज भी बहुत सारे लोग हैं जो ट्रेडिशनल मेथड ही अपनाते हैं, किसी भी बंदे के पास जाते हैं, वहाँ पे Documents देते हैं और pan card बनवाते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऑनलाइन के झंझट में नहीं पड़ना चाहते। ऑफलाइन में आप जाते हैं तो आपको एक संतुष्टि होती है, हाँ मेरा pan card आ जाएगा, ठीक है, कुछ पैसे एक्स्ट्रा लग सकते हैं, लेकिन pan card जो है वो टाइम पे मिल जाएगा, मेरे एड्रेस पे आ जाएगा। तो ऑफलाइन यानी कि pan card सेंटर जाकर आप pan card बनवा सकते हैं या फिर कोई भी जो एजेंट होते हैं आपके आसपास उनसे भी आप बनवा सकते हैं। तो क्या-क्या Documents आपको उनको देने होते हैं? एक आपका होता है pan card आवेदन फॉर्म, यानी कि पैन एप्लीकेशन फॉर्म, जो मैंने आपको ऑनलाइन दिखाया था, ठीक उसी तरीके का फॉर्म होगा। फॉर्म जो भी एजेंट है वो खुद भर लेता है, आपको बस साइन सिग्नेचर करने होते हैं जहां जहां जरूरत होती है। आपके दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए होते हैं, वही फोटो आपका पेन पे लग के आएगा। आवेदन के लिए आपको अपना एड्रेस प्रूफ और आईडी प्रूफ, ये दोनों आपको Documents देने होते हैं। अगर आपने आईडी प्रूफ में मान लीजिए अपना पासपोर्ट दिया है तो आपको एड्रेस प्रूफ में उसके अलावा कोई और डॉक्यूमेंट देना होता है। तो दो डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे ही, ये नहीं कि मैंने पासपोर्ट दे दिया इसी को आप आईडी मान लीजिए, इसी को आप एड्रेस मान लीजिए, दोनों डॉक्यूमेंट आपको अलग अलग देने होते हैं। आपको अपने जन्म तिथि का प्रमाण पत्र भी देना होता है, यानी कि बर्थ डेट का प्रूफ, जिसमें कि आप अपनी टेंथ की मार्कशीट दे सकते हैं। और अगर आप 18 साल से कम हैं तो उस केस में आपको अपने गार्जियन या पेरेंट्स का भी जो डिटेल्स है वो देनी होती है। तो अब देख लेते हैं आईडी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ या इनमें कौन कौन से Documents की जरूरत होती है। तो सबसे पहले बात करते हैं कौन सा फॉर्म भरा जाता है pan card भरने के लिए। तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आवेदक के निवास यानी कि रेजिडेंस के आधार पर दो अलग अलग तरीके के फॉर्म होते हैं। एक होता है आपका 49 ए, जो कि हम इंडियन सिटीजन है या कोई भी इंडियन कंपनी है या कोई भी इंडियन ट्रस्ट है वो ये फॉर्म भरती है।
एक होता है आपका फोर्टी नाइन ए ए यानी कि डबल ए। तो ये होता है उन सभी विदेशी नागरिकों के लिए, कंपनियों के लिए, संस्थाओं के लिए जो भारत में आकर व्यापार करते हैं। क्योंकि अगर आप फॉरेन कैंडिडेट, आपके पास फॉरेन सिटीजनशिप है तो आपको इंडिया में pan card की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप यहाँ पर आके कोई काम करते हैं, कोई कंपनी आपने स्थापित करते हैं, ट्रस्ट बनाते हैं, तो उस केस में आपको pan card की जरूरत है और उस केस में आप लोग के लिए फॉर्म अलग होता है फोर्टी नाइन ए ए। तो हम यहाँ पर पर्सनल pan card की बात कर रहे हैं तो जो फॉर्म भरा जाएगा वो फोर्टी नाइन ए भरा जाएगा। अब बात करते हैं आईडी प्रूफ में कौन-कौन से Documents वैलिड होते हैं। आपका पहचान पत्र आपका आईडी प्रूफ में आप दे सकते हैं, ration card, passport, driving licence या फिर आर्म लाइसेंस भी आपका आईडी प्रूफ में चल जाता है। इसके अलावा केंद्र या राज्य सरकार या सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी की ओर से कोई भी जारी आपके पास फोटो पहचान पत्र हो, आपके पास पेंशनर कार्ड हो, आपको पेंशन मिलती है उसका कोई कार्ड है, केंद्र सरकार की ओर से आपको कोई हेल्थ स्कीम का आपके पास कार्ड है, या फिर आपके पास सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई एक्स सर्विसमैन का कार्ड है वो भी आपका चल सकता है, या फिर कोई भी आपकी हेल्थ स्कीम है जिसपे आपका फोटो लगा हुआ है, या फिर सांसद, विधायक, सभासद, राजपत्रित अधिकारी के द्वारा हस्ताक्षर किया गया कोई फोटो युक्त प्रमाण पत्र की मूल कॉपी है तो वो भी आपका आईडी प्रूफ में काउंट होता है। इसके द्वारा इसके अलावा बैंक की ओर से अगर लेटर हेड पर जारी कोई पहचान फोटो युक्त प्रमाण पत्र है तो वो भी आप दे सकते हैं। बैंक की जैसे पासबुक होती है वहां पे आपका नाम और स्टैंप लगा के सिग्नेचर है तो वो भी आपका चल सकता है आईडी प्रूफ में। अब बात करते हैं एड्रेस प्रूफ के लिए कौन-कौन से Documents की जरूरत होती है। तो आप इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हैं, लैंडलाइन टेलीफोन ब्रॉडबैंड कनेक्शन का बिल दे सकते हैं, वाटर सप्लाई का बिल दे सकते हैं, गैस कनेक्शन है आपके पास या फिर पाइप गैस है उसका बिल आता है, बैंक खाते का स्टेटमेंट है आपके पास यानी कि बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट, कोई अपने एफ डी आर डी करवा रखी है उसकी कोई स्टेटमेंट है जहां पर आपका एड्रेस है, क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट है, तो जो भी कोई आप बिल देंगे वो तीन महीने से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। इसके अलावा डाकघर या पासबुक, बैंक की पासबुक है, आपने पोस्ट ऑफिस में अकाउंट खुलवाया तो वहां का भी आपका पासबुक चल जाएगी। पासपोर्ट है, अगर आप जैसे वाइफ हैं या हस्बैंड है, किसी भी दो, दोनों में से किसी का भी पासपोर्ट है, किसी के नाम पर घर है, वो एड्रेस प्रूफ आप देना चाहते हैं तो वो भी चल जाएगा। आपका पहचान पत्र, प्रॉपर्टी टैक्स जो है कोई रिसिप्ट है वो आपके पास चलेगा, डीएल है, डोमिसाइल है, आधार कार्ड है, तो इस तरीके के ये सारी जो भी आपके पास प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट है या अलॉटमेंट लेटर है अकोमोडेशन का, तो ये सारी चीजें आपके पास चल जाती हैं एज ए एड्रेस प्रूफ में। अब बात करते हैं कि बर्थ सर्टिफिकेट में कौन-कौन से देनी है बर्थ डेट के लिए। तो आपका जन्म प्रमाण पत्र, बर्थ सर्टिफिकेट सबसे बेस्ट होता है, वो आप दे सकते हैं जो आपका नगर पालिका देती है। इसके अलावा आपके पास पेंशन पेमेंट ऑर्डर हो सकता है, या आपकी मैरिज सर्टिफिकेट हो, या फिर आपका टेंथ सर्टिफिकेट जो ज़्यादातर मान्य होता है, पासपोर्ट है उस पर भी आपका एड्रेस होता है, ड्राइविंग लाइसेंस पे, डोमिसाइल्स पे, या कोई एफिडेविट आप बनवा सकते हैं आवेदक की ओर से जो कि मजिस्ट्रेट के समक्ष बनाए गए हो, वो भी आपका चलता है बर्थ डेट सर्टिफिकेट में।
अगर आप नाबालिग हैं, यानी कि अगर आपकी उम्र 18 साल से कम है, आपके नाबालिग होने की स्थिति में पहचान और आवास दोनों ही तरीके के सबूत के तौर पर आपको आपके माता-पिता या अभिभावक के दस्तावेज भी लगाए जाते हैं। अगर आप नाबालिग हैं उसके साथ-साथ हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली यानी कि हिंदू अविभाजित फैमिली के सदस्य हैं, उस स्थिति में भी परिवार के प्रमुख द्वारा बनवाए गए एक शपथ पत्र जिसमें कि नाबालिग और उसके पिता के नाम का उल्लेख के साथ-साथ एड्रेस भी हो, तो वो पहचान या एड्रेस के तौर पर भी यूज किया जा सकता है। तो ये थे दोस्तों आप लोग के लिए सारी अपडेट। अगर आप pan card बनवा रहे हैं तो किन किन Documents की जरूरत पड़ती है। आज की वीडियो में हमने बात की है पर्सनल की। अगर आप ट्रस्ट कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, आप दूसरी वीडियो जाकर भी देख सकते हैं। तो ये थी आप लोग के लिए अपडेट। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसे वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाए। pan card से रिलेटेड कोई और वीडियो चाहते हैं, कोई और डाउट क्वेरी है, वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। साथ ही आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।